Hello my dear friends, आज डेट है नौ दिसंबर और फिलहाल जस्ट अभी लैपटॉप ओपन किया है। ये banknifty का सिनेरियो है। चलिए आइए ट्रेड लेते हैं। देखिए निफ्टी में बहुत ज़्यादा सेलिंग आ रही है। ये इसने अपना ये प्रीवियस चार्ट टेस्ट कर लिया है, स्टॉप लॉसेस निकाल लिए हैं। आइए पहले ट्रेड लगाते हैं। कॉल की तरफ लिया है मैंने। देखिए अगर आप निफ्टी को देखें तो इसने प्रीवियस चार्ट का सपोर्ट लिया है यहाँ से और अब ये ऊपर जाने की तरफ है। ये जो ब्राउन लाइन मैंने लगा रखी है, मेरे ख्याल से ये यहाँ तक जाना चाहिए। और बिल्कुल इसने मार्केट ने बिल्कुल हाईएस्ट हाई बनाया है, इतना ऊपर मार्केट कभी नहीं गया है, इतना ज़्यादा इसने हाईएस्ट हाई बनाया है। और यहाँ से बिल्कुल ये सेलर को, यहाँ पे जो टॉप पे सेलर बैठा है, यहाँ पे ये टॉप पे जो सेलर बैठा है, इसे इतना प्रॉफिट दिया है, तो ये इसका प्रॉफिट निकाल नहीं पाएगा। आप इस बात को समझिए, ये इसे डराने जाएगा। तो कहाँ तक डराने जाएगा हमें बस ये देखना है और वहाँ पे हमें एट रैंडम अपना बुक करना होता है। देखिए ये सत्ताईस पच्चीस दिख रहा है, तो मैंने ये ब्राउन लाइन इसी लगा रखी है कि ये यहाँ पे इतना तो जाना चाहिए या यहाँ तक जाना चाहिए, फिफ्टी परसेंट तक यहाँ तक जाना चाहिए, ये जहाँ तक भी दिन का सपोर्ट बनाए। दोनों इंडेक्सेस को देखेंगे हम, मगर बस बात यही है कैंडल उठती है और फिर एकदम नीचे गिरा देती है। देखिए यहाँ पे तो ये सपोर्ट पे आ गया है, थोड़ा सा और ऊपर जाए ये और हम अपना काटेंगे ये पोजीशन को। इसे सपोर्ट को थोड़ा सा इसे निकालना चाहिए, तभी ये सेलर जो है डरेगा, वरना सपोर्ट के नीचे ये डरेगा नहीं। थोड़ी क्वांटिटी भी आज कम है, थोड़ी सी क्वांटिटी और बढ़ाई है मैंने। देखिए यहाँ पे रेड भी आ सकती है, पर फिर भी मैंने क्वांटिटी बढ़ाई है। देखिए रेड आई है, मगर ये थोड़ा सा और ऊपर जाना चाहिए। देखिए एक तो इसने मार्केट ने बिल्कुल हाईएस्ट हाई बनाया है, उसके बाद इसने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सेलर को टाइम दे दिया है। ओके, पोजीशन इसलिए बनाई गई है कि यहाँ पे मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा सेलर को टाइम दिया है, सेलर काफ़ी बैठ गया है। अब मार्केट इन्हें डराने जाएगा, क्योंकि अगर आप खुद सोचिए यहाँ पे पुट के एंट्री लेके बैठे होते तो आप प्रॉफिट तो नहीं देते ना अपना, तो मार्केट इतना मूवमेंट क्यों करे, मार्केट डराने ही जाएगा। देखिए प्राइस यहाँ पे होल्ड कर रहा है, ये क्या है, ये सपोर्ट है।
देखिए ऊपर जा रहा है ये। देखिए बैंक निफ्टी में ये सेम लेवल रिजेक्शन है, तो हो सकता है मार्केट इसके ऊपर चला जाए। यहाँ पे थोड़ा सा वो बना के सपोर्ट के पास प्राइस एक्शन, हो सकता है मार्केट यहाँ पे सब इसे निकाल दे, मगर वो हमें कैंडल बता देगी, तो हम कैंडल का वेट कर रहे हैं। अभी तो हम हमारे फेवर में है मार्केट, तो हम बैठे हैं। इस इसका लेवल तो निकलना ही चाहिए, ये लेवल निकलना चाहिए। देखिए बैंक निफ्टी में इस लाइन तक आ गई है। ओके, इसके ऊपर भी जा सकता है, इसके नीचे नीचे भी जा सकता है, मगर अगर आप बिगनर हैं तो आप यहाँ पे एग्जिट कर दें, क्योंकि देखिए इसके ऊपर अगर किसी ने सेलिंग स्टार्ट की होगी, यहाँ से स्टार्ट की होगी, तो आप अपने घर पैसा लेके जाइए, आप अपने घर पैसा लेके जाइए, इसलिए यहाँ पे एग्जिट कर दीजिए। मैं थोड़ा सा वेट कर रही हूँ क्योंकि मुझे कैंडल्स दिख रही हैं कि थोड़ा सा जा सकता है ऊपर। और देखिए निफ्टी में हम थोड़ा सा इस लेवल के लिए बैठे हैं कि मार्केट को ये लेवल निकालना चाहिए। यहाँ पे देखिए कितना होल्ड हो रहा है, यहाँ पे कितना होल्ड हो रहा है, तो हो सकता है मार्केट थोड़ी ट्रैपिंग कर दे। देखिए अपने बिल्कुल सपोर्ट प्राइस से मार्केट रिजेक्शन ले रहा है, आना चाहिए इसे ऊपर। यहाँ पे इसने इतने स्टॉप लॉसेस क्रिएट करे हैं, ऊपर आना चाहिए इसे। देखिए अभी यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे अभी अगर इसे मार्केट को नीचे जाना है तो यहाँ पे बायर अच्छी तरह बैठेगा नहीं, तो इसको ये लेवल निकालना चाहिए। मगर बिगनर जैसे मैंने बोला आपसे कि जहाँ देखे कि हाँ यहाँ से सेलिंग साइड स्टार्ट हुई होगी, वहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक कर ले, दोबारा ट्रेड ले ले अगर उसे कॉन्फिडेंस है तो। तो बायर जब ये बिठाएगा ऊपर अच्छी तरह, देखिए यहाँ पे मार्केट ने ये लेवल तोड़ दिया है, ये ट्रैपिंग के लिए जा रहा है। ओके, यहाँ पे मार्केट ने ये लेवल तोड़ दिया है, मगर मार्केट ऊपर आ जाएगा। देखिए यहाँ पे इसने कितने ज़्यादा इसने जो है ये कॉल वाले बिठाए हैं, उनका स्टॉप लॉस खा रहा है। अब मार्केट ऊपर आ जाएगा, कम से कम इसे ये लेवल निकालना चाहिए। मगर यहाँ बैंक निफ्टी में तो होल्ड ही कर रहा है ना, क्योंकि एक्चुअली बैंक निफ्टी एक तो आज छोटा छोटा चल रहा है थोड़ा, निफ्टी में थोड़ी बड़ी बड़ी मूवमेंट्स है, तो वो अगर मूवमेंट्स बड़ी कर रहा है तो इसे थोड़ी छोटी कैंडल बनानी पड़ेगी। अब ये जितना रिट्रेसमेंट हुआ है ये उतना ही अच्छा ऊपर जाना चाहिए। देखिए कितनी तेज़ी से गया, तेईस सत्ताईस। देखिए अब ये इसको निकाल दे बस, यहाँ पे सेलर को बिठा दे बस, हम तब अपना निकल जाएंगे। अब की बार इसे सीधा ही जाना चाहिए। तो ये मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आप बुक कर सकते थे और ये मैंने आपको बताया। देखिए यहाँ पे कोई ना कोई एक्चुअली प्राइस एक्शन बनेगा, तो अगर हमें ठीक ठाक प्रॉफिट दिखाई दे रहा है तो हम फिर रिस्क क्यों लें। फिफ्टी फोर देखिए, इसलिए इसे थोड़ा सा ये लेवल निकालना चाहिए। निफ्टी में देखते हैं क्या चल रहा है। देखिए निफ्टी में अभी ये लेवल नहीं निकला है जो मैं कह रही थी। कभी मुझे प्राइस एक्शन निफ्टी से समझ आता है, कभी मुझे बैंक निफ्टी से समझ में आता है, तो मुझे जिससे समझ में आता है मैं उसी इंडेक्स को फॉलो करती हूँ। देखिए रेड बन रही है मगर ग्रीन आनी चाहिए अभी। देखिए ये रेड कितना रेड दिखा रही थी, मगर ये ग्रीन आई आनी चाहिए। बस ये जैसे ही इसे करेगी क्रॉस मैं निकल जाऊंगी। उसके बाद मार्केट कहाँ जा रहा है कहाँ नहीं जा रहा है हमें उससे कोई मतलब नहीं है। सेलर अगर बैठेंगे ऊपर, ऐसा प्राइस एक्शन बनेगा कि मार्केट सेलर को बिठा रहा है तो नीचे जाएगा, वरना मार्केट थोड़ा थोड़ा पुट वालों को बिठा के ऊपर जाता रहेगा, क्योंकि ये हाईएस्ट ऑफ the market है, इससे ऊपर कोई चार्ट नहीं है। देखिए बहुत रुक रहा है, ये काफ़ी रुक रहा है। फ्राइडे का दिन है, सेवेंटी प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं। देखिए इस लाइन को छूने की वो फेर में है, बस जल्दी से छू दे, मगर ये बहुत रुक रहा है, दिक्कत ये है, मूवमेंट इसकी वैसी नहीं हो रही। देखिए यहाँ तक छूने के फेर में है बस बस। अब मैं अपना प्रॉफिट बुक कर रही हूँ क्योंकि अब ये विक गिरा सकता है। देखिए यहाँ तो ये बहुत ही रुक रहा है बैंक निफ्टी में, तो अब मैं अपना प्रॉफिट बुक कर रही हूँ seven two four one seven. आशा है आपको प्राइस एक्शन समझ में आया होगा। देखिए यहाँ पे काफ़ी रुक रहा है ये, इसलिए मैंने किया, और कैंडल्स ऐसे नीचे हैं कि ये मार्केट नीचे आ सकता है। देखिए इसे इस लेवल को निकालना चाहिए, मगर हो सकता है ये थोड़ा सा और नीचे जाके ऊपर जाए, चला जाए बहुत अच्छा है। अब मार्केट कहाँ जा रहा है हमें उससे कोई मतलब नहीं है। पोजीशन क्यों बनाई गई है मैंने आपको बताया था। अगर आप इस खेल को समझ गए कि ये पुट की पोजीशन बन रही है तो आप समझ जाएंगे कि ये ऊपर जाएगा। और देखिए बिल्कुल इसी लेवल से ये नीचे आ रहा है, थोड़ा सा वो नीचे जाके अब ये जाएगा यहाँ तक, अब ये यहाँ तक जाना चाहिए, यहाँ तक, ओके, अगर जाता है तो, वरना ऊपर चला जाए तो बहुत अच्छी बात है, हम इतना भी डिटरमिन नहीं कर सकते। तो और देखिए यहाँ पे इसने इस लेवल को निकाल दिया है जो मैं कह रही थी, जहाँ के मैंने टारगेट बुक कर रखे थे। बस यहाँ पे इसने ट्रैपिंग करी और बस चल दिया ऊपर। तो इस तरीके से पोजीशन बनाई गई है। बहुत ही इजी ट्रेड थी, कुछ नहीं था, जस्ट मैंने लैपटॉप ओपन किया था उसके बाद ही मुझे ट्रेड मिल गई थी। आशा है आपको वीडियो समझ में आया होगा, प्राइस एक्शन समझ में आया होगा। अगर आप चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो do subscribe my channel. Video को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको इसी तरह की नॉलेज और मिलती रहे और मुझे पता चले कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया है। Please hit the bell icon. देखिए यहाँ पे प्राइस होल्ड हो रहा है, ओके, और यहाँ पे ये इसने इस लेवल को निकाला, जो मैंने आपको बार बार बताया है, लेवल को निकाला है, मगर हम रिस्क नहीं ले सकते थे। बात क्या है, आज फ्राइडे का दिन है और प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा हाई है। अगर इतनी सी भी कैंडल नीचे आ जाती तो चौहत्तर का जो दिखाई दे रहा है ना वो एकदम थर्टीज़ में चला जाता, तो हम इतना क्यों रिस्क लें। इस वजह से मैं ये भी आपको बताना चाह रही हूँ कि किस तरीके से प्रॉफिट बुक करें, क्या करें क्या ना करें। ये जो मैंने आपको यहाँ की थ्योरी बताई है, मैंने बिगनर की बताई। अगर बिगनर ये समझ गया तो यहाँ पे दोबारा ट्रेड ले सकता है, इसलिए कि आप यहाँ पे बुक कर लें। आगे आप देखें क्या चल रहा है, मगर इतने ट्रेड लेने भी नहीं चाहिए इंट्राडे में, आपका प्रॉफिट जो है वो लॉस में ही कन्वर्ट हो जाता है ओवर ट्रेडिंग से। So thank you very much.